भारत और दुनिया के इतिहास में 8 जनवरी की प्रमुख घटनाएँ इस प्रकार हैं। 8 जनवरी सोलह को Britain में आखिरी बार ईश निंदा यानी परमेश्वर के प्रति या किसी पवित्र वस्तु के प्रति अत्याधिक अनादर दिखाए जाने के आरोप में मौत की सजा दी गई थी। थॉमस एकेनहेड edinburgh का एक scottish छात्र था जिस पर 20 साल की उम्र में मुकदमा चलाया गया और उसे मार दिया गया। 8 जनवरी 1790 को अमेरिका के पहले राष्ट्रपति जॉर्ज वॉशिंगटन ने पहली बार देश को संबोधित किया था। 8 जनवरी अठारह को केशव चंद्र सेन, जो एक हिंदू दार्शनिक थे, वे आज के दिन इस दुनिया को अलविदा कह गए थे। प्रसिद्ध धार्मिक और समाज सुधारक ब्रह्म समाज के संस्थापकों में से एक थे, जिन्होंने ईसाई धर्मशास्त्र को हिंदू विचार के ढांचे के भीतर शामिल करने का प्रयास किया था। 8 जनवरी अठारह को हरमन होलेरिथ को मशीन के पंच कार्ड के आविष्कार के लिए पेटेंट प्रदान किया गया था। 8 जनवरी 1909 को आशा पूर्णा देवी उनका जन्म हुआ था। आशा पूर्णा देवी एक प्रसिद्ध बंगाली उपन्यासकार जिन्होंने तेरह साल की उम्र में लिखना शुरू कर दिया था। 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को सईद जाफरी का जन्म हुआ था। सईद जाफरी का जन्म पंजाब के मलेरकोटला में हुआ था। वे एक ब्रिटिश भारतीय अभिनेता थे, जिनकी बहुमुखी प्रतिभा और कई भाषाओं में प्रवाह ने उन्हें रेडियो पर चलने की अनुमति दी थी। 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को पहला टेलीफोन संपर्क नीदरलैंड और वेस्ट इंडीज के बीच स्थापित किया गया था। इसके बाद बात करते हैं 8 जनवरी 1938 की, तो 8 जनवरी 1938 को नंदा का जन्म हुआ था। नंदा एक प्रसिद्ध भारतीय फिल्म अभिनेत्री थी, जिन्होंने विशेष रूप से हिंदी और मराठी फिल्मों में काम किया था। 60 और 70 के दशक की इस एक्ट्रेस ने बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। वे बाद में एक सफल नायिका बनी। अपने संवेदनशील अभिनय से उन्होंने कई फिल्मों में उनके किरदारों को जीवंत किया था। 8 जनवरी 1966 को बिमल रॉय एक भारतीय फिल्म निर्देशक, उनका निधन हो गया था। बिमल रॉय की सबसे प्रसिद्ध यथार्थवादी और समाजवादी फिल्मों में दो बीघा जमीन, बंदिनी, बिरज बहू और मधुमती है, जिन्हें उन्होंने यथार्थवाद चित्रित किया था। उनके करियर में 11 पुरस्कारों और कांस्य में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शामिल हैं। मधुमती ने उन्नीस सौ अट्ठावन में 9 फिल्म फेयर अवार्ड जीते थे। ये एक रिकॉर्ड है जो उन्होंने सैंतीस वर्षों तक कायम रखा। 8 जनवरी 1666 को उनका निधन हुआ था। 8 जनवरी उन्नीस को पद्मनाभ गोविंद नाना जोशी इस दुनिया को अलविदा कह गए। पद्मनाभ गोविंद नाना जोशी, जिन्होंने अठारह सौ इक्यावन से 1960 तक 12 क्रिकेट टेस्ट मैचों में अपना विकेट नहीं गंवाया, आज ही के दिन वे इस संसार को अलविदा कह गए थे। 8 जनवरी 1971 को पाकिस्तान के राष्ट्रपति जुल्फिकार अली भुट्टो ने नेता शेख मुजीबुर रहमान को जेल से रिहा कर दिया था। 8 जनवरी 2003 को महादेव सुब्रमण्यम मणि, जो एक भारतीय कीट विज्ञानी थे, वे इस संसार को अलविदा कह गए थे। महादेव सुब्रमण्यम मणि एक भारतीय कीट विज्ञानी थे जो विशेष रूप से उच्च ऊंचाई वाले एंटोमोलॉजी पर अपने अध्ययन के लिए प्रसिद्ध थे। 8 जनवरी 2009 को मिस्र के पुरातत्वविदों ने 4300 साल पुराने पिरामिड में रानी शेष शेत की ममी की खोज की थी।